Hello friends, welcome to Radha kitchen tadka. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गाजर का हलवा बनाने की बहुत ज़्यादा इजी रेसिपी। ये देखिए, इतना रसीला गाजर का हलवा अगर बिना किसी मेहनत के मिल जाए तो और क्या चाहिए। आइए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक किलो गाजर ली है, अच्छे से साफ़ कर कर पिलर की मदद से छिलके को हटा दिया है। रफली चॉप कर लेंगे। आपको इसमें बिल्कुल भी ज़्यादा एक्स्ट्रा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम इसे कद्दूकस नहीं करने वाले हैं, हम इसे ऐसे ही कट करेंगे। रफली चॉप कर लेंगे इसे। और ये देखिए, कट कर है गाजर बिल्कुल तैयार। अभी चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ मैंने कुकर रख दिया है गैस के ऊपर और गैस को कर दिया है ऑन। दो बड़े चम्मच डालेंगे इसके अंदर देसी घी। दो बड़े चम्मच का मतलब जो खाना बनाते हैं वो चम्मच नहीं, खाना खाते हैं उसमें जो बड़ा साइज होता है वो दो बड़े चम्मच देसी घी डालेंगे। देसी घी को मेल्ट होने देते हैं। अभी इसके अंदर डाल देंगे गाजर। गाजर को अच्छी तरह से घी के साथ रोस्ट करेंगे। घी के साथ रोस्ट करने से गाजर को अच्छी तरह से गाजर के अंदर घी की खुशबू हो जाती है और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अच्छी तरह से इसे मिला देंगे। ये देखिए, बहुत प्यारी सी खुशबू आ रही है और काफ़ी साइनी सी लग रही हैं गाजर, क्योंकि घी से कोट हो चुकी हैं गाजर। अभी इसके अंदर डालेंगे एक गिलास दूध और इसके अंदर डालेंगे स्वाद अनुसार चीनी। यहाँ मैंने एक कप चीनी ली है, 200 ग्राम चीनी है। आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक किलो गाजर ली थी, इसके अंदर मैंने 200 ग्राम चीनी डाली है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप 250 ग्राम भी डाल सकते हैं। दूध और चीनी को अच्छे से मिलाने के बाद अभी इसके ऊपर लगा देंगे लिड और तीन सीटी आने तक गाजर को अच्छी तरह से कुक करेंगे। अभी तीन सीटी आने देते हैं, इसके बाद इसे चेक करेंगे। तीन सीटी आने के बाद देखिए कुकर को मैंने खोल दिया है, प्रेशर हट चुका है और ये देखिए गाजर हमारे अच्छे से गलकर तैयार हो चुकी हैं और दूध के भी हल्के हल्के दाने बन चुके हैं। काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है गाजर। ये देखिए फोर्क की मदद से मैं आपको दिखाती हूँ, काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है। एक बार इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और जो इसके अंदर ये चीनी ने पानी छोड़ दिया है इसे फेंकेंगे बिल्कुल नहीं, इसी के अंदर इसे और कुक करेंगे। यहाँ लेंगे पोटैटो मैशर और अच्छी तरह से इसे मैश कर देंगे, बिल्कुल दानेदार रेसे जैसा। ये देखिए मैश होकर बिल्कुल तैयार है, आप देख सकते हैं। और गैस को मैंने हाई टू मीडियम फ्लेम के ऊपर रखा हुआ है। अभी इसे कुक करेंगे। इसे रख देते हैं साइड में। और यहाँ मैंने लिया है एक पैन, इसके अंदर डालेंगे हम तीन चम्मच देसी घी।
घी को गर्म होने देते हैं। घी गर्म हो गया है और यहाँ मैंने काजू बादाम को बारीक चॉप करके रखा हुआ है। ड्राई फ्रूट आपको जो भी पसंद करें वो डाल सकते हैं इसके अंदर, ये आपकी चॉइस पर है। और इसे हल्की आंच पर, मतलब लो फ्लेम के ऊपर हल्का सा रोस्ट होने देते हैं। बहुत ज़्यादा आपको डार्क इसे रोस्ट नहीं करना है, लाइट पिंक कलर का होने तक ही इसे रोस्ट करना है। ये देखिए हल्का हल्का सा कलर चेंज हो चुका है। इतना भर ही हमें इसका कलर चेंज करना है, बहुत ज़्यादा इसका कलर चेंज नहीं करना है। गैस को कर दिया है ऑफ और इसके अंदर डाल दी है मैंने किशमिश, क्योंकि किशमिश को बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है रोस्ट होने के लिए, हल्की सी आंच में ही ये रोस्ट हो जाती है। सारे ड्राई फ्रूट अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, इसे डाल देंगे हलवे के अंदर। पूरा किचन महक रहा है, इतनी प्यारी खुशबू आ रही है। और जब हम ड्राई फ्रूट को घी के साथ रोस्ट कर कर डालते हैं तो बहुत प्यारा टेस्ट भी आता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। फिर से वही पैन रख दिया है, आधा कप डाल दिया इसके अंदर दूध। दूध हमने ठंडा यूज़ किया है और दो चम्मच इसके अंदर डाल दिया है घी, देसी घी का यूज़ किया है मैंने यहाँ। और अभी इसके अंदर डालेंगे एक cup milk powder. Milk powder क्योंकि हम इससे मावा बना रहे हैं, इंस्टेंट मावा बनाकर तैयार करेंगे। गाजर का हलवा हम बिना घिसे इंस्टेंट तरीके से ज़रूर बना रहे हैं, मगर टेस्ट के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। टेस्ट ऐसा लाजवाब आएगा कि आप बार बार यही हलवा बनाना पसंद करेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर ले, और अगर आपने पहले ही सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपका दिल से धन्यवाद। बातों ही बातों में दूध हमारा गाढ़ा हो गया है। लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाया है और ये देखिए काफ़ी गाढ़ा हो गया है दूध। तीन से चार मिनट ही लगते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है मावा बनने में। और मावा बनकर है तैयार, देख सकते हैं आप। इसे ज़्यादा हार्ड नहीं करेंगे, थोड़ा सॉफ्ट रखेंगे ताकि जब हम हलवे में डालें तो अच्छी तरह से घुल मिल जाए। ये देखिए सॉफ्ट सा मावा बनकर है तैयार। गैस को कर देंगे ऑफ। इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट के अंदर, क्योंकि कढ़ाई हमारी गर्म है। अगर कढ़ाई में रखेंगे तो मावा जल सकता है। यहाँ गाजर का हलवा तैयार है। ये देखिए बिल्कुल भी नीचे से लगा नहीं है और बहुत ही अच्छा सा गाजर का हलवा बनकर तैयार है। कलर कितना प्यारा आया है ये देखिए। अभी हम इसके अंदर डाल देंगे मावा, क्योंकि काजू बादाम हमने पहले ही डाले हुए हैं ड्राई फ्रूट, और घी के साथ अच्छे से भुना हुआ है हलवे को। मावा डाल देंगे और अच्छी तरह से इसे मिला देंगे। और फ्रेंड्स, अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे। अगर आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फॉलो कर ले हमें और लाइक का बटन ज़रूर दबा दें।
ये देखिए, इतना रसीला सा गाजर का हलवा बनकर बिल्कुल तैयार है। अभी इसे सर्व करते हैं। गैस को कर देंगे ऑफ, क्योंकि गाजर का हलवा हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। गैस को ऑफ कर दिया है मैंने और इसे सर्विंग प्लेट के अंदर डाल लेंगे। I hope आज की वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.